और आप यही सोचिए कि अगर एक टीचर के अंदर एक बच्चे के लिए इतनी नफरत है कि वो उसको इतना मारता है और हम आकर कहरें के कास्टिजम नहीं होता है, डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता है, लोग आकर कहरें रेज़रेशन नहीं होना चीए, कास्टिजम तो एक बहुत पुरानी चीज है, ये कहां है? अगर एक छोटे बच्चे को पानी पीने के लिए इतनी मार पड़ती है कि वो मर जाता है तो किस चीज के आजादी है और ये आईरीनी बताईए कि 15 अगस्ट को जब प्रधान मंत्री बोल रहे हैं कि आजादी का अमरित महुत्सव बन रहा है लंबे लंबे भाशन दे रहे हैं कि औरते सेफ हैं जो माइनॉरिटी कम्यूनिटीज हैं वो सेफ हैं वो कहां सेफ हैं आप ही बताईए कि जो जातीवाद है वो हमारे अंदर इतना घुस गया है हमारे समाज में इतना घुस गया है कि दलितों को कोई सिक्यूरिटी नहीं है बिल्कुल भी नहीं है पाने नहीं पिसकता क्या दूसरी रखते का यही तो जातीवाद कहता है कि जो एक कि जो दलित होते हैं यह आपर कास लोगों के लिए इंप्यूर होते हैं कि वो गंदे लोग होते हैं और आप यहीं सोचिए कि अगर एक टीचर के अंदर एक बच्चे के लिए इतनी नफरत है कि वो उसको इतना मारता है और हम आकर कह रहें कि कास्टिजम नहीं होता है डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता है लोग आके कह रहें रेजरवेशन नहीं होना चाहिए कास्टिजम तो एक बहुत पुरानी चीज है ये कहा है यह लिए यह एक नुलिज करेंगे कि जातिवाद है और वो दलितों के लिए एक policies लाएंगे, ये political education classes करेंगे, स्कूलों में ये सिखाएंगे, teachers को ये सिखाएंगे कि जातीवाद करना, मतलब आप ही समझे है, हमारे समविधान में laws है, SCST atrocities act है, मतलब कानून के तहित ये सब करना गलत है, कानून के तहित ये सब, अमबेटकर ने भी यही कहा था न, कि हमें political freedom मिल गिये, राजनेतिक freedom मिल गिये, लेकिन समाजिक freedom नहीं मिली है, जो societal freedom है वो अभी तक नहीं मिली है, उसको लाने के लिए, जो हमारे नेता हैं, जिन लोको हमने vote दिया है, उनको ground पे आकर काम करना पड़ेगा, और ऐसी चीज़े इंशॉर करनी पड़ेगी, कि यह हो न, और नहीं सिर्फ दलितों के साथ, दलित औरतों के साथ, अगर आप देखेंगे, जो हातरस में हुआ है, उन नाओं में हुआ है, तो कुछ भी सेफ्टी नहीं है दलितों के लिए, लेकिन घोड़ी पर नहीं बैच सकता, मूझ नहीं रखा सकता, नहीं कपने नहीं पहन सकता, तो पिर कैसे करेगा दलितों अपना जिवन सर्वाईगे, वहीं तो नहीं कर पाएगा, यहीं तो उनका पूरा मोटिव है, कि दलित आगे ही नहीं बड़े, वो जिस छोटे स्तर पर हैं, अभी उसी छोटे स्तर पर रहें, उनका वहीं मकसद है, इसलिए वो यह सब करते हैं, अगर जब हम लोगा चोड़के, जो मेजौरिटी की घटनाएं हैं, वो एक्स्प्लॉइटेशन की ही है, ऐसा नहीं है कि हाँ पर कुछ अच्छी घटनाएं, कुछ बुरी घटनाएं, कि बुरी चीज़े तो रहती हैं समाज में, ऐसा बिलकुल भी नहीं है, लेकिन कोई हतनी मर जाती है देश में, तो प्रग्रसी लोग ट्वीट करते हैं, आसू बहाते हैं, एक दलित बालक की मौत हुई है, खुलकर कोई सामने नहीं आ रहा है, बिलकुल भी नहीं आ रहा है, आप देखिए हमारे पीछे प्रदर्शन चल रहा है, कितने बच्चे ह लोड पे लोग भर जाते हैं, लेकिन एक दलित के लिए परदर्शन करने लोग आएं, संक्या बहुत कम है, यह सोच बन गई है, अपना समाज बाट लिया लोगों ने, बिलकुल और यही तो चीज है ना, यह सरकार करना चाहती है, आप देखेंगे कि हर जगा मोधी सरकार स आप तिरंगा के साथ सेलफी लगाईए, तब जाकर आप हम आपको सर्टिफिकेट देंगे, वो आजादी की बात करते हैं, वो आजादी हम नहीं मान रहे हैं, अच्छा कहने वाले लोग तो यह भी कह रहे हैं, कि वहाँ स्कूल में नल लगे हुए थे, लेकिन उसको मटकी से पानी ही क्यों पीना था, आप यही सोचिए ना, यह कैसी चीज है कहने के लिए, एक बच्चे को पानी पीना है माम, उसको पानी पीना है तो मतलब एक टीचर के अंदर कितना नफरत होगा कि वो उसको इतना मार दे, और आपी सोचिए ना, वो बच्चा है, वो टीचर है वो बच्चे ने उल्टा कुछ कहा भी नहीं होगा, कुछ किया भी नहीं होगा, पस एक जिन्दा लाश को मारे जारे, मारे जारे, इतना मारा कि वो मर गया, पानी पीने के लिए, हम कैसे देश में रह रहे हैं, क्या हो क्या रहा है इस देश में, लेकिन मैडम लोग कहते हैं क वही बिल्कुल मतलब चब अमबेटकर ने कहा था कि दलितों को मंदिर में एंट्री होनी चाहिए वो इस मंदिर के भी तो बात कर रहे थे जो विद्या है विद्या भी तो एक तरह का एक डिवोशन है एक वर्शिप है उसके लिए अगर अक्सेस नहीं मिलेगा और आप यह द दलितों को एजुकेशन से दूर रख पाएं अपर काश्ट मरता है तो एक और रुपे मिलते हैं नौकरी मिलते हैं सरकारी यहां कुछ नहीं मिला है कनिया लाल के परिवार को दो लोकरी मिली है वही तो बिल्कुल तो वही तो मैं कह रहे हूं कि एक स्ट्रक्चरल चेंज हो अपने देस्ट के लिए अपनी साथ दोस्तों के लिए, मेरे सरकार में पायल तडवी की महत हुई, रोईत वहमिला की महत हुई, फिर इसकी महत होगी एक संस्थानिक महत ब़ह बढ़ रही हैं मोधिसरकार में कि तभी रुखेंगे जब जो संस्थाएं हैं वो इस चीज को एक नॉलिज करेंगे जो पॉलिटेशन हैं जिन लों को हमने वोट दिया है वो इन मुद्धों को उठाएंगे वो इस इंशॉर करेंगे आप देखें न वो टीचर मैं आपको कहा रही हूं वो टीचर को क्यों ल से बहुत बश्शुक्रिए जो आप देखा किस तरीके से यहाँ पर लगातार परदर्शन किया जा रहा है राजिस्तान का इंद्र मेगवाल यानी कि 9 साल का मासूम किसी एक स्वर्ण मांसिक्ता के घाट मोत के घाट उतर जाता है सोचिए कि इस वर्ण मांसिक्ता के लोग साल के मासूम को अपनी जान गवानी पड़ती है सोचिए ये कैसी व्यवस्था है ये कैसे देश का कानून है जहां आजादी के 75 साल का जश्ण मनता है लेकिन एक तरफ वही जाती वादी आस तक दिमाग से नहीं गई है इसी किसा आफ देखते रही जनित आवाज मेरे स योगी घरमेद के साथ में पूजा